नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। एक राष्ट्र एक चुनाव की बात केंद्र सरकार ने कही और ये कहा कि जब संसद का विशेष सत्र की शुरुआत होगी, यानी कि 18 से 22 सितंबर यहाँ पर सदन की कार्यवाही चलेगी। यहाँ पर इस सदन की कार्यवाही में कई मुद्दों पर चर्चा होगी और इन मुद्दों में से एक मुद्दा यही होगा कि वन नेशन और one election को लेकर इसे लागू किया जाए, क्योंकि जब एक देश है तो एक चुनाव भी होना चाहिए। लोकसभा का चुनाव हो, विधानसभा का चुनाव हो या अन्य चुनाव हो, यहाँ पर सभी चुनाव एक साथ होने चाहिए। लेकिन इसी मुद्दे को उठाते हुए अब यही मोदी सरकार फंसती हुई नजर आ रही है। अब यही मोदी सरकार अपने ही बयानों में फंस चुकी है, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो उन्होंने कहा कि जनता को बार बार परेशान क्या करना, जब यहाँ पर चुनाव एक साथ होंगे तो कई चीज़ों में काफ़ी चीज़ें आसान हो जाएंगी, जनता के लिए भी यहाँ पर आसान हो जाएगा किसी सरकार को चुनना। लेकिन यहाँ पर तेजस्वी यादव जो बिहार के उप मुख्यमंत्री, उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि यहाँ पर एक राष्ट्र एक इनकम कीजिए, यहाँ पर एक राष्ट्र एक चुनाव की बात मत कीजिए, क्योंकि हमारे देश में अभी भी भुखमरी है, हमारे देश में महंगाई है और हमारे देश में अभी भी अमीरी गरीबी का भेदभाव किया जाता है। इसी के साथ यहाँ पर अन्य मुद्दों को लेकर, यानी कि एक राष्ट्र एक चुनाव के मुद्दों को लेकर यहाँ पर विपक्षी पार्टियों ने केंद्र सरकार को घेरा और यहाँ पर संजय सिंह भी यही बात करते हुए नजर आए, जो आम आदमी पार्टी से हैं। यहाँ पर कांग्रेस की तरफ से भी कई बयान सामने आए, उन्होंने भी यही बात कही कि one nation one election आप लागू ही नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप अपनी जिस राज्य में आपकी सरकार है आप आसानी से वहाँ पर तो इसे पास करवा सकते हैं, लेकिन जहाँ जहाँ आपकी सरकार नहीं है, यानी कि केंद्र की सरकार नहीं है, वहाँ पर आप कैसे इसे लागू करवा सकेंगे, क्योंकि आपसी सहमति बनेगी नहीं। क्योंकि यहाँ पर कुछ लोग इसकी सहमति में नज़र आते हैं, कुछ में से बात कही जाए तो केंद्र सरकार ही बस यहाँ पर दावा करती हुई नज़र आ रही है कि यहाँ पर एक राष्ट्र एक चुनाव होना चाहिए। इसको लेकर अभी से नहीं, पिछले कई दिनों से यहाँ पर ये चर्चाएँ देखी जा रही हैं और काफ़ी लंबे समय से इस पूरे मामले पर बहस छिड़ती हुई नजर आई है, लेकिन अभी तक यहाँ पर मोदी सरकार इस बहस को जीत नहीं पाई है। अब यहाँ पर ये मुश्किलों में घिर चुकी है, क्योंकि यहाँ पर कई गंभीर मुद्दे देश के प्रधानमंत्री को लेकर उनके ऊपर सवाल दागे जा रहे हैं, उनसे सवाल पूछा जा रहा है कि देश की जनता की भलाई के लिए काम तो नहीं किए जाते हैं, लेकिन आप तमाम यहाँ पर ऐसे मुद्दे लाते हैं और उन्हें लागू करवाने की बात करते हैं। अब ऐसे में आपकी क्या राय बनती है कि वाकई क्या जो केंद्र सरकार यहाँ पर एक राष्ट्र एक चुनाव के मुद्दे को लेकर आ रही है, क्या ये सही है? इससे पूरे देश में कोई बड़ा बदलाव होगा या फिर यहाँ पर एक चुनावी एजेंडा है, चुनाव को देखते हुए इस मामले को यहाँ पर मोदी सरकार इस वजह से लाई है और खुद ही अब अपने बयानों को लेकर फंस चुकी है। आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।